जो लोग ये कहते हैं ना, मैं ठीक हूँ, कुछ नहीं हुआ है, अक्सर वही लोग जब अकले होते हैं, तो बहुत रोते हैं, उस इंसान को कभी दर्द मत देना, जो तुम्हें दिल से चाहता है, वरना एक दिन ऐसा आएगा, दिल तो तुम्हारे पास होगा, पर दिल से चाहने वाला नहीं, बड़े मतलब भी निकलते हैं वो सभी लोग, जिन पे हम बेशर्थ, बे इंतहा, बिना मतलब के, अपना सब कुछ लुटा देते हैं, किसी का मैसेज ना आना भी, एक मैसेज है, और वो मैसेज ये है, कि उसके दिल में आपके लिए कोई जगए नहीं है, हर किसी को हर बात का जवाब देना जरूरी नहीं, बहुत सी जगए पर दिल को बड़ा करना पड़ता है, नजर अंदास करना पड़ता है, हर कोई आपको समझ नहीं सकता, और हर किसी को आप समझा भी नहीं सकते, कभी-कभी आप बिना कुछ किये भी, दुनिया को गलत लगते हैं, बुरे बन जाते हैं, क्योंकि आप वो नहीं करते, जिसा लोग चाहते हैं, कि आप करें, इस मुश्किल को कोई तो सुलजा दे, किसी को भूला कैसे जाता है, कोई तो बता दे, दुनिया में सब कुछ ठीक हो जाए, अगर लोग एक दूसरे के बारे में नहीं, एक दूसरे से बोलना सीख जाएं तो, आजकल दुनिया ऐसी हो गई है, जब किसी की जिन्दगी में नए लोग आ जाते हैं, तो वो पुराने लोगों की एहमियत ही भूल जाता है, आंसू चाहे इंसान के हो, या जानवर के हो, लेकिन ये बाहर तब ही आते हैं, जब दिल में बे इंतहाँ धर्द होता है, जिन ल लोगों को रिष्टों का मोल ही नहीं होता, वो छोटी सी बातों पर भी रिष्टे तोड देते हैं, बाते कम करो और काम बड़े करो, क्योंकि आजकल लोगों को सुनाई कम और दिखाई जादा देता है, विश्वास और प्रेम दोनों ऐसी चीज़े हैं, जो हो जाए तो त तूटती नहीं, और जो अगर तूट जाए तो होती नहीं, क्योंकि इन दोनों में से एक को भी जबरदस्ती नहीं किया जा सकता, घमन बहुत भूखा होता है, और इसकी पसंदीदा खुराख है हमारे रिष्टे, दिल में बुराई रखके, जुबान का मीठा बनना मुझे नहीं आता, जिसको अपनाया दिल से अपनाया, और जिसको छोड़ा दिल से छोड़ा, जिन्दगी में अब नाराज किसी से भी नहीं होना है, बस अब मतलबी लोगों को नजर अंदास करके जीना है, अच्छे लोगों में एक खास बात होती है, कि वो बुरे वक्त में भी अच्छे ही होते हैं, वरना बुरे लोगों की अच्छाई आपका बुरा वक्त आते ही गायब हो जाती है, जो इंसान अपने दिल के इमोशन्स अपनी भावनाओं से लड़ना सीख गया, समझ लेना वो जिन्दगी जीना सीख गया, पहली महबत शायक इसलिए काम्याब नह लेकिन माबाप हमारी हजार गलतियों के बाद भी हमें अपना बना लेते हैं, मत बनाओ किसी को सब कुछ अपना, अगर वो चला गया न, और फिर आपके पास कुछ नहीं बचेगा, कदर कर लो उनकी जो तुमसे बिना मतलब की चाहत करते हैं, क्योंकि दुनिया में खयाल वाले कम और तकलीफ देने वाले बहुत जादा मिलते हैं,